भूख बढ़ाने की दवा, अगर आपको भूख कम लगती है, खाना खाने का मन नहीं करता या खाना देखते ही उल्टी जैसा लगता है या फिर थोड़ा सा खाना खाते हैं उसके बाद पेट भर जाता है, अगर ऐसी समस्या है तो आपकी भूख को कैसे बढ़ा सकते हैं, इसके अंदर होम्योपैथिक दवाइयाँ कैसे हेल्प कर सकती है, कौन सी दवाई किस कंडीशन में आप यूज़ कर सकते हैं, इसी की जानकारी देंगे। तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। मैं हूं डॉक्टर रामदेव लामोरिया, एक होम्योपैथी कंसल्टेंट, और आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल Paras Homeopathy में। दोस्तों, जब बच्चों को, बड़ों को या किसी भी व्यक्ति को अगर भूख नहीं लगती है, खाना खाने का मन नहीं करता है, उल्टी जैसा लगता है, तो उनकी बॉडी धीरे धीरे वीक होने लग जाती है। वो उनकी जो स्किन होती है बेजान लगती है, वो एकदम से बीमार से नजर आने लग जाते हैं, थकान रहती है, सुस्ती लगने लग जाती है, काम करने की इच्छा नहीं होती, उनका वर्क इफेक्ट होने लग जाता है। तो इन चीज़ों के पीछे कोई ना कोई कारण जरूर होता है कि आपको भूख क्यों नहीं लग रही है। उन कारणों को पहचाने बगैर प्रॉपर treatment भी पॉसिबल नहीं होता है। तो इस वीडियो में आपको जरूर बताऊंगा कि क्या-क्या कारण आपके पॉसिबल हो सकते हैं। लेकिन इसकी वजह से न्यूट्रिएंट्स की आपकी बॉडी में कमी आती है, तो दूसरे जो इन्फेक्शन होते हैं, दूसरी जो बीमारियां होती है वो आपको जल्दी कैच करती है, क्योंकि आपकी इम्यून पावर होती है बिल्कुल वीक हो जाती है। तो जिन भी बच्चों को या बड़ों को भूख नहीं लगती उसका प्रॉपर आप treatment करवाइएगा, उसके कारणों को जानिएगा, तो ही आप अपनी इम्यूनिटी को मेंटेन कर सकते हैं। तो चलिए बात करते हैं उनके क्या-क्या कारण हो सकते हैं भूख नहीं लगने के, या फिर भूख लगती है लेकिन थोड़ा सा खा के आपका पेट क्यों भर जाता है। दोस्तों, सबसे मेन कारण होता है हमारा डाइजेशन सिस्टम। डाइजेशन के अंदर आपको हो सकता है मुंह में कोई तकलीफ हो जिसकी वजह से आप चबा चबा के नहीं खा पा रहे हो, मुंह में छाले आपको बार बार बन रहे हैं, या फिर आपको निगलने में तकलीफ हो रही है, आपके स्टोमक या आमाशय के अंदर सूजन की शिकायत है, तो भी आपका खाने का मन नहीं करेगा, उल्टी जैसा लगेगा, या खाना खाएंगे पेट भर जाएगा। या आपकी आंतों में कोई शिकायत है तो भी आपको ये दिक्कतें हो सकती है, आपको कब्ज की समस्या है या दस्त लग रहे हैं बार बार ऐसी समस्या है तो आपको ये दिक्कतें हो सकती है। इसके साथ में कुछ साइकोलॉजिकल आपके दिमाग के अंदर भी कारण होते हैं। आपके दिमाग में कुछ चीज़ें ऐसी बैठ जाती है, जैसे कुछ लोग होते हैं कि हमारा वेट बढ़ जाएगा, खाना खाने से कोलेस्ट्रॉल या फैट खाने से कोलेस्ट्रॉल बढ़ जाएगा या ऐसा हो जाएगा, तो वो क्या करते हैं, खाना कम खाना स्टार्ट करते हैं, तो उनकी एक हैबिट सी बन जाती है। उसके बाद चाह के भी वो खाना ज़्यादा नहीं खा पाते हैं। तो यानी कुछ साइकोलॉजिकल कोज होते हैं, आप स्ट्रेस में रहते हैं, टेंशन में रहते हैं, आपको एंग्जाइटी की समस्या है, आपको धड़कन बढ़ जाती है, बार बार पेट में ऐसा लगता है गोला सा घूम रहा है, तो ये समस्या है तो भी आपको भूख नहीं लगेगी, या आप डिप्रेशन के शिकार हैं, तो ये जो कॉमन सी कंडीशन है उनकी वजह से आपको जनरली कई बार भूख नहीं लगती है, आप इन चीज़ों की तरफ ध्यान नहीं दे पाते हैं। और कुछ कारण होते हैं आपकी डिजीज से रिलेटेड, कुछ ऐसी बीमारियां होती हैं जैसे डायबिटीज़ है, हाइपोथायरॉयडिज्म है, या अदर कोई बीमारियां होती हैं जिनके अंदर आपको भूख लगना कम हो जाती है, या फिर आप कुछ ऐसी मेडिसिन का इस्तेमाल करते हैं, जैसे कुछ लोग क्या होता है थोड़ी सी बुखार आती है, बदन दर्द होता है, सर दर्द होता है, पेन किलर खाते हैं। पेन किलर खाने की वजह से उनको गैस्ट्राइटिस डेवलप होती है, गैस्ट्राइटिस के कारण उनकी भूख लगना खत्म हो जाती है। तो ये समस्या अगर आपको है तो आप इस चीज़ को बिल्कुल नज़रअंदाज नहीं करें और आप इस चीज़ के ध्यान, ध्यान दीजिएगा और प्रॉपर treatment करवाइएगा। चलिए अब बात करते हैं Homeopathic Medicine की भूख लगने के लिए आपने कौन-कौन सी मेडिसिन का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो सबसे पहली मेडिसिन है आर्सेनिक एल्बम। आर्सेनिक एल्बम क्यों है? क्योंकि जिन लोगों को स्ट्रेस रहती है, एंग्जाइटी की समस्या रहती है, ज़्यादा सोच विचार करते हैं, उनको गैस्ट्राइटिस अगर रहने लग जाती है, खाना खाने का उनका मन नहीं करता, उल्टी जैसा मन करने लग जाता है, तो आर्सेनिक एल्बम सबसे बेस्ट मेडिसिन है। इसको आप दो से तीन बूंद जीभ पे डाल के ले सकते हैं या आधा कप पानी में पाँच बूंद डाल के दिन में तीन या चार बार लिया जा सकता है। सेकेंड जो मेडिसिन जिसके बारे में हम बात करने जा रहे हैं वो है मोस्ट प्रोमिनेंट मेडिसिन या मोस्ट कॉमन मेडिसिन जिसका नाम है नक्स वोमिका। आज के टाइम के अकॉर्डिंग सबसे सूटेबल मेडिसिन है। उसका कारण क्या है कि आजकल हम मेंटली वर्क ज़्यादा करते हैं, फिजिकली वर्क नहीं करते हैं, या फिर फिजिकली वर्क नहीं करते हैं, मेंटली रूप से हम एग्जस्ट हो जाते हैं, तो क्या करते हैं, चाय लेते हैं, कॉफ़ी पीते हैं, सिगरेट पीते हैं, या जो लोग नशा करते हैं, अल्कोहल का इस्तेमाल करते हैं, उनके अंदर होता क्या है, उनको गैस्ट्राइटिस डेवलप होने लग जाती है, पेट में एकदम से ऐसा लगता है भारीपन सा एहसास होता है, तो वो खाने खाने का उनका धीरे धीरे मन कम करने लग जाता है या खाना लिमिट ही खा पाते हैं। तो ये समस्या जिन लोगों को रहती है, जो सेडेंटरी हैबिट्स जीते हैं, वो ऐसो आराम की ज़िंदगी जीते हैं, यानी फिजिकल एक्टिविटी उनकी लाइफ में है ही नहीं, तो उनके लिए सबसे सूटेबल मेडिसिन है नक्स वोमिका। इसकी भी सेम पावर या सेम डोज का आप इस्तेमाल कर सकते हैं। थर्ड नंबर की जो मेडिसिन है फ्रेंड्स वो है एंटीमोनियम क्रूडम। कई बार क्या होता है कि हम बीमार पड़ते हैं, हम वायरल के शिकार हो जाते हैं, हम और कोई दूसरी समस्या हो जाती है, उसके बाद हमारी बॉडी एडजस्ट हो जाती है, या फिर हम इतने ज़्यादा एडजस्ट हो जाते हैं कि हमारी भूख लगना बंद हो जाती है। यानी बीमारी के बाद में अगर आप रिकवर नहीं कर रहे हैं, आपकी भूख आपको लगना कम हो गई है, तो उस कंडीशन में एंटीमोनियम क्रूडम का इस्तेमाल कर सकते हैं। और इसमें सबसे मेन पिकुलर सिम्टम क्या है कि इन लोगों का खाना खाने का कम मन करता है, लेकिन खट्टी चीज़ें खाने का ज़्यादा मन करता है, वो खट्टी चीज़ें खाना चाहते हैं, तो सबसे सूटेबल मेडिसिन है एंटीमोनियम क्रूडम। नेक्स्ट मेडिसिन और बताना चाहूँगा वो है कोल्चिकम। कोल्चिकम का क्या रोल रहता है, जब आपको खाना खाने का मन नहीं करता, साथ में खाना देखते ही आपको उल्टी जैसा लगता है, कई बार होता है खाने की स्मेल आ रही है, उससे भी आपको अच्छा नहीं लगता, तो खाना खाने तो दूर की बात है, आपको स्मेल ही अच्छी नहीं लगती, तो उस कंडीशन के अंदर आप कोल्चिकम थर्टी पावर का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अलावा भी होम्योपैथी के अंदर बहुत सारी ऐसी दवाइयाँ हैं, लेकिन मैंने आपको बताया कि कारणों को पहचानना बहुत ज़रूरी है। अगर आप परमानेंट treatment चाहते हैं तो उसके कारण के अकॉर्डिंग आप treatment लेंगे तो आसानी से ठीक हो पाएंगे। अगर आपको भी ऐसी समस्या है तो आप अपने नज़दीकी डॉक्टर से परामर्श करके इसका treatment करवा सकते हैं। आप चाहते हैं हमारे से परामर्श करना तो दिए गए व्हाट्सएप नंबर से अपॉइंटमेंट लेके कंसल्ट कर सकते हैं। दोस्तों, इससे रिलेटेड आपको जानकारी कैसी लगी? अगर अच्छी लगी तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मिलते हैं नई नई जानकारी के साथ। धन्यवाद फ्रेंड्स।